जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हम लोग biharssc का क्वेश्चन बैंक कर रहे हैं, यानी कि biharssc द्वारा जो भी क्वेश्चन पूछेंगे पिछले वर्ष में वो हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं। और हम लोगों ने जो है पिछली वीडियो 2017 क्वेश्चन किए थे और कहाँ तक किए थे, 63 तक किए थे दोस्तों। अब हम दोस्तों इस वीडियो में करते हैं 64 से क्वेश्चन करते हैं। तो 64 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि एक कार का एक पहिया जो सड़क पर चल रहा है, ऑप्शन हमारा ये बताना है इसमें से कि कौन सा घर्षण बल जो है सबसे अधिक लगता है और सबसे कम लगता है, उसका क्रम बताना है इसमें। दोस्तों इसका जो है उत्तर हम बता देते हैं, हो जाएगा स्थैतिक घर्षण सबसे ज़्यादा लगता है, उससे कम लगता है काइनेटिक घर्षण, और सबसे कम लगता है रोलिंग घर्षण लगता है सड़क पे। किस पे? सड़क पे। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी उत्तर हो जाएगा इसका। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ध्वनि की गति भी और माध्यम का घनत्व डेल्टा के माध्यम यह रिश्ता दिखाता है, कौन सा इसका जो है समीकरण सही हो जाएगा? तो इसका दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन है कोचिन, लाहौर, तलवंडी, देहरादून। तो दोस्तों गुरु नानक का जन्म हुआ था दोस्तों तलवंडी में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अंग्रेजों ने बहादुर शाह द्वितीय को, को देश से निकाल कर कहाँ भेज दिया? ऑप्शन हमारा रंगून, श्रीलंका, काला पानी, नेपाल। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा कि रंगून हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बहादुर शाह द्वितीय को जो अंग्रेजों ने कहाँ भेज दिया था? रंगून में भेज, भेज दिया था। और दोस्तों रंगून का भी वर्तमान नाम है वर्मा नाम है, वर्मा नाम से इसे जाना जाता है, जिसे अभी म्यांमार कहते हैं। वर्मा देश में वर्मा पहला पुराना नाम था और अभी जो है म्यांमार नाम है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि अभिज्ञान शाकुंतलम का प्रथम अंग्रेजी अनुवाद किसने किया? ऑप्शन है Nehru, Chetan Bhagat, Warren Hastings, option D है जॉन निकोलसन। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों जॉन निकोलसन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अंग्रेजों के भा अंग्रेजों के भारत में राज काल में आखिर से एक पूर्व वायसराय कौन था? ऑप्शन है माउंटबेटन, वेवेल, इरविन, मिंटो। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा वेवेल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक लौह चुंबकीय पदार्थ के लिए उसकी चुंबकीय सुग्राह्यता के लिए यह सत्य है। ऑप्शन है कम, अधिक, ऋणात्मक, ऑप्शन डी है सीधे से तापमान।
तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों अधिक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जब प्रकाश दूसरे माध्यम के अंदर जाता है तो, जब प्रकाश दूसरे माध्यम के अंदर जाता है तो क्या होता है? ऑप्शन हमारा उसकी आवृत्ति में परिवर्तन आता है, ऑप्शन बी है कि उसकी आवृत्ति में परिवर्तन नहीं आता, ऑप्शन सी है उसकी गति नहीं बदलती, ऑप्शन डी है उसकी तरंगदैर्ध्य नहीं बदलती। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों उसकी आवृत्ति में परिवर्तन नहीं आता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन तो मैथ्स का दोस्तों क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन देखिए, सेल्सियस में पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट है तो इसको सेल्सियस में बदलना है तो इसका फॉर्मूला आपको मालूम है, सी बटा फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बट्टा नौ होते है। ये फॉर्मूला से आप निकाल लीजिएगा इसको। आइए क्वेश्चन देखते हैं, है या नहीं जी के जी एस का क्वेश्चन यहाँ से दोस्तों। दोस्तों एटी थ्री का नंबर क्वेश्चन है कि चक्रण क्वांटम संख्या के कितने मान संभव है? ऑप्शन है हमारा दो, तीन, चार, पाँच। तो इसका उत्तर हो जाएगा दो हो जाएगा। इसका मान कितना संभव है? दो है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एक प्लस वन बाई टू हो जाएगा, एक प्लस माइनस वन बाई टू हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक धातु के फॉस्फेट का सूत्र M H P O four है, इसके क्लोराइड का सूत्र होगा। Option M M C I, M two C L two, M C L two और एम सी एल थ्री। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों एम सी एल टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसमें एस पी संकरित कार्बन है? ऑप्शन है C H four, C H four double one C H two, C H triple one C H, option D है C H three C H three. तो इसका उत्तर हो जाएगा C H triple bond C H हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एच बम इस पर आधारित है। ऑप्शन है हमारा नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, परिग्रहण अभिक्रियाएं, ऑप्शन डी है कृत्रिम तौरंतरण तो तत्ववांतरण। तो हाइड्रोजन जो बम है वो दोस्तों आधारित है नाभिकीय संलयन पर आधारित है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। हाइड्रोजन बम किस पर आधारित है? नाभिकीय संलयन पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है, इसका ऑक्सीकरण अंक सदैव माइनस वन होता है। बताना है फास्फोरस का, क्लोरीन का, ब्रोमीन का या फिर आयोडीन का माइनस वन होता है। ऑक्सीकरण संख्या बताना इसमें किसका माइनस वन होता है।
तो दोस्तों इसका माइनस वन किसका होता है? फ्लोरीन का होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसका ऑक्सीकरण अंक जो है हमेशा माइनस वन होता है। अगला क्वेश्चन है कि सी ओ टू के एक मोल में होते हैं। चार ऑप्शन है, बताना है दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल में कितने परमाणु होते हैं? तो सिक्स इंटू टेन पावर तेईस कार्बन परमाणु होता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ये रिएक्शन का क्वेश्चन है, इसमें बताना कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो N two plus O two N O के लिए जो है वो इसमें को अभिक्रिया हो जाएगी, कौन सा समीकरण इसमें हो जाएगा सही? तो हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, के सी बराबर के एफ समीकरण जो है सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। इस समीकरण को दोस्तों उत्क्रमणीय प्रतिक्रिया कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिद्धांत delta P delta X greater than H by four pi क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है पाउली का सिद्धांत, ऑप्शन बी हाइजेनबर्ग अनिश्चितता का सिद्धांत, ऑप्शन सी है ऑफ, ऑफ बाउ का सिद्धांत, ऑप्शन डी है आर्हेनियस सिद्धांत। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों हाइजेनबर्ग अनिश्चितता का सिद्धांत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सी सिक्स एच फोर्टीन के कितने उच्च क्रिय श्रृंखला समावयवी संभव है? ऑप्शन नंबर तीन, चार, पाँच, छः। तो इसका उत्तर हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि दोनों जनकों का रुधिर वर्ग ए बी हो तो उनके बच्चों के संभावित रुधिर वर्ग क्या हो सकते हैं? ऑप्शन हमारा ए बी सी डी, इसमें से बताना कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा सही ए बी और ए बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भूख लगने पर कोई व्यक्ति सर्वप्रथम उपयोग करता है अपनी क्या ग्लाइकोजन, वसा या रुधिर, रुधिर प्रोटीन या पेशो प्रोटीन? तो वो दोस्तों उपयोग करता है ग्लाइकोजन करता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यह एक प्रोटीन नहीं है। ऑप्शन है कोलेजन, इलास्टिन, रेशम, लिम्फोसाइट। तो दोस्तों प्रोटीन इसमें कौन सा नहीं है? लिम्फोसाइट क्या एक प्रोटीन नहीं है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लिम्फोसाइट दोस्तों लस-, लसिकाएं पाई जाती है, लसिकाएं पाई जाती है, इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह आयन रुधिर प्लाज्मा में उपस्थित नहीं होता। कौन सा आयन जो है इसमें जो प्लाज्मा में उपस्थित नहीं होता है?
तो इसका उत्तर हो जाएगा सी यू प्लस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इसकी पोषण विधि हाई होलोफाइटिक है। ऑप्शन है अमीबा, शेर, युगलिना और केचुआ। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों युगलिना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यह स्टेरॉइड्स स्रावित करता है। ऑप्शन है मुख गु, मुख गुहा, आमाशय, अग्नाशय, पित्ताशय। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों अग्नाशय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यह श्वसन श्रृंखला का उपयोग कर पादप कोशिकाओं में ऊर्जा का उत्पादन करता है। ऑप्शन है केंद्रक, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, हरित लवक। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि विषाणुओं में होता है क्या होता है? ऑप्शन है हमारा केवल डीएनए, केवल आरएनए, आरएनए और डीएनए दोनों, या तो आरएनए या डीएनए। तो बताना है कि विषाणुओं में क्या होता है। तो विषाणु दोस्तों ना या तो आरएनए होगा या तो डीएनए हो जाए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है एक पायस में प्रक्षिप्त कणों का आकार इस परास में होता है। ऑप्शन है हमारा सौ एंगस्ट्रम से एक हज़ार एंगस्ट्रम, ऑप्शन बी है दस एंगस्ट्रम से एक सौ एंगस्ट्रम, ऑप्शन सी है एक हज़ार एंगस्ट्रम से दस हज़ार एंगस्ट्रम के बीच, और ऑप्शन डी है दस हज़ार एंगस्ट्रम से छोटा यानी कम। तो बताना है कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा एक हज़ार एंगस्ट्रम से दस हज़ार एंगस्ट्रम के बीच हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा हमारा 2017 में जो biharssc द्वारा क्वेश्चन पूछा गया था वो आज हमारा कंप्लीट होता है। अब हम अगले वीडियो में नेक्स्ट ईयर के क्वेश्चन करने वाले।